भारत मौसम विज्ञान विभाग यानी IMD ने देश के कुछ हिस्सों में शीत लहर के इस्थिती और बारिश के बीच देश के अन्य हिस्सों के साथ साथ मध्य भारत और महाराष्ट के तापमान में भी 2-4 डिगरी सलस्यस की गिरावट की भविश्यवाणी की है आने वाले दिनों में बिहार, पंजाब, हर्याणा, दिल्ली, उत्राखंड और उत्रप्रदेश में रात और सुबा के समय बहुत घना कोहरा चाने की सब्भावना है इन राज्यों में तापमान भी तेजी से नीजी गिरता जा रहा है मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक आने वाले दिनों में तापमान तीन से चार डिगरी पर पहुँच सकता है मौसम विभाग के मुताबिक लद्दाख, जम्मु कश्मीर, हिमाचर प्रदेश और उतराखंड के पहाड़ों पर हिमपात की साथ-साथ बारिश की भी संभावना है हिमाले इलागों में तो तापमान गिरकर माइनस में चला गया है कई जगों पर लोगों को पानी की समस्या उत्पन हो गई है क्योंकि पानी वर्फ बन जा रहा है इन राज्यों के अलावा केरल, करनाटक, तमिलनाडू और आंधर प्रदेश और ओडिसा में बारिश की चेतावनी भी जारी कर दी गई है देश में तेज दिसंबर से शीत लहर का प्रकूप देखने को मिल रहा है मौसम विभाग की माने तो अगले पांच दिनों तक हिमाचल, पंजाब, हर्याना, उत्तुराखंड और उत्तुरी राजस्थान में शीत लहर का असर देखने को मिल सकता है सुबा की समय हवा की रफतार भी तेज होगी मौसम विभाग का कैना है कि क्रिसमस पर घना कोहरा देखने को मिल सकता है जिसे दिन का पारा गिरेगा, इससे लोगों को कपकपाती ठंड और ठिठुरन का ऐसास होगा जादा होने से गहरी धुंद पढ़ने की भी संभाव न जताय जा रही है दिली में सुबा साथ बजे तापमान गिरकर साथ डिगरी तक पहुँच गया वहीं आज अधिक्तम तापमान उननिस डिगरी तक रह सकता है राजधाने में जिस तरह से तापमान में गिरावट हो रही है उससे साफ लग रहा है कि आने वाले दिन मुश्किल भरे हो सकते हैं उत्तर और पूर्वी भारत के अधिक्तर राज्य कोहरे की मार झेल रही है घने कोहरे की कारण यातायात व्यवस्था बुरी तरीके से प्रभावित हो रही है जिससे सबसे अधिक बुरा आसर रेलवे पर पड़ रहा है जिसके चलते कई ट्रेने निरस्त कर दी गई है कोहरे की बज़े से दिल्ली में कई उड़ाने भी प्रभावित है दिल्ली को छोड़ दें तो दूदराज के एक शेत्रों में कोहरा खूप छा रहा है इससे रेल परीचालन प्रभावित हो रहा है दिल्ली अन्सियार में कडाके की ठंड के बीच आई एमडी निचे तामने दी है कि दिल्ली में आने वाले दिन तीन दिनों तक कोहरे का सितम जारी रह सकता है दिल्ली और पड़ोसी राज्यों में सोम वार तक घना कोहरा लगने के आसार हैं ऐसे में लोगों को खास साधानी बरतनी होगी आपक बता दें कि जब निउनतमता अपमान 10 डिगरी से नीचे और अधिकतमता अपमान सामान्य से कम से कम 4.5 डिगरी कम रहे ये इस्तिती दो दिनों तक बने रहने पर मौसम विभाग दिन में शीत लहर की घोशना करता है अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें